आज राजस्थान में NEET परीक्षा को रद्द करने की मांग को लेकर युवा कांग्रेस ने सभी संभाग स्तर पर रेल रोकने का काम किया। इस क्रम में राजस्थान युवा कांग्रेस के अध्यक्ष विधायक अभिमन्यु पूनिया ने जयपुर के गांधीनगर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन को रोकने का प्रयास कर विरोध दर्ज कराया। विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने अभिमन्यु पूनिया समेत अनेक युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया है। विरोध प्रदर्शन के दौरान विधायक अभिमन्यु पूनिया ने कहा, आज NEET परीक्षा को रद्द करने को लेकर राजस्थान में सभी संभाग स्तर पर रेल रोकने का काम युवा कांग्रेस ने किया है। पूरे देश भर में NEET को लेकर न सिर्फ विपक्ष बल्कि खुद सैकड़ों हजारों छात्र सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं। सरकार अपना हठधर्मी रवैया अपनाए हुए हैं। प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए कदम उठा रहे हैं, लेकिन पिछले दस सालों में युवाओं को सिर्फ बरगलाने और भटकाने के अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया और अब कदम उठाने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा, अगर कांग्रेस की सरकार केंद्र में होती और पेपर लीक की घटना घटित हो जाती तो बीजेपी के नेता कपड़े फाड़ने पर आ जाते हैं। स्मृति ईरानी को आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरह यूपीए सरकार के समय महँगाई के खिलाफ सड़कों पर बैठ जाती थी, लेकिन आज इनका कोई भी नेता न तो कुछ बोल रहा है और न ही सामने आकर किसी ने अभी तक इसकी जिम्मेदारी ली है। हमारी मांग है कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को जिम्मेदारी लेते हुए नैतिक आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। इस विरोध प्रदर्शन में युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने बड़े पैमाने पर भाग लिया और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। उनकी मुख्य मांग है कि NEET परीक्षा को तत्काल प्रभाव से रद्द किया जाए और पेपर लीक की घटनाओं पर सख्त कार्रवाई की जाए। युवा कांग्रेस का कहना है कि अगर उनकी मांगों को नहीं माना गया तो वे और बड़े स्तर पर आंदोलन करेंगे। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार कर लिया है और स्थिति को नियंत्रण करने के लिए अतिरिक्त बलों की तैनाती की गई है। पुलिस का कहना है कि वे कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सख्त कदम उठाएँगे।